औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, welcome back to MY Solutions. आप देख रहे हैं एम याकूब डॉट कॉम। आज की इस वीडियो में आपको बताया जाएगा किस तरह से आप जस्ट एक क्लिक करने पे हज़ारों ग्रामेटिकल इश्यूज़ को रिमूव कर सकते हैं with the help of artificial intelligence. एक तो टूल है grammarly का। grammarly का टूल इस्तेमाल करना थोड़ा सा आपके लिए प्रॉब्लम का बायस बन सकता है, क्योंकि grammarly बहुत ज़्यादा ना महंगा पड़ता है, बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव पड़ता है एक आम पर्सन की, और वो पर्सन जो कि बिल्कुल अभी इनिशियल स्टेजेस पे है उसके लिए उसको यूज़ करना बड़ा मुश्किल हो जाता है। तो उसके लिए हमने उसका एक ऑल्टरनेट निकाला है। अगर आप इसको यूज़ करेंगे, ना सिर्फ आप इसको इकोनॉमिकल कॉस्ट के अंदर आप इसको हासिल कर लेंगे, बल्कि आप just in a single click अपनी तमाम ग्रामेटिकल मिस्टेक्स को रिमूव कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो को शुरू से लेके एंड तक देखते रहिएगा, इंशाअल्लाह आपको यहाँ पे बड़ा ही ज़बरदस्त वे बताया जाएगा जिसमें आप बहुत जल्द अपने ग्रामेटिकल मिस्टेक्स को रिमूव कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में बात करते हैं quillbot का प्रीमियम वर्जन मैंने आपके सामने ओपन किया हुआ है। यहाँ पे आपको इसकी जो ऑलरेडी जो जितने जितने भी इसके डिफरेंट टूल्स हैं, standard, fluency, formal, simple, creative, ये सारे टूल्स मैं ऑलरेडी कवर कर चुका हूँ। इसकी प्लेलिस्ट जो है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। आपने ग्रामर चेकर पे क्लिक करना है तो आपके सामने इस तरह का इंटरफेस ओपन होगा। यहाँ पे आपने अपना कंटेंट ला के पेस्ट करना है। मिसाल के तौर पर मेरे पास ये कंटेंट पड़ा है, ये एक आर्टिकल ओपन है, इसको मैं सारा नहीं ओपन करता, सारा करूँगा तो बहुत ज़्यादा ना ये टाइम वेस्ट होगा इसका। तो सिंपल हम करते हैं कि इसको उठाते हैं, दो पैराग्राफ में पहले उठाए हैं और यहाँ पे ला के मैंने इसको किया पेस्ट। अब ये इसको एनालाइज कर रहा है। एनालाइज करने के बाद आपको बताएगा कि इसमें कितने इस टाइम पे एरर्स हैं। तो 26 इसमें एरर नज़र आ रहे हैं आपको, 189 वर्ड्स के अंदर ये एरर्स हैं। अगर हम इनको इनको वन बाय वन भी चेंज कर सकते हैं। आप उसके ऊपर अपना एरो लेके जाएंगे ना तो वो बताएगा कि इसको आप रिप्लेस करें इसके साथ, इसको आप रिप्लेस करें, इसके बाद कॉमा नहीं है, इसके बाद फुल स्टॉप नहीं है, इसके बाद आपने कॉमा नहीं लगाया हुआ, ये आपको ओ, इसमें फ्लुएंसी नहीं आ रही, इसको चेंज करें या इसको ये करें या ये करें, ये आपकी मर्ज़ी है, आप इसको वन बाय वन भी कर सकते हैं। लेकिन अगर आपके पास टाइम कम है और आपने जल्दी इसको चेक करना है, तमाम प्रॉब्लम्स को आपको फौरी तौर पे रिमूव करना है, तो आप सिंपल क्या करेंगे, फिक्स ऑल एरर, इस पर क्लिक करेंगे, वो सारे एरर्स को वन क्लिक के अंदर चेंज कर देगा। है ना magic? That is called the power of artificial intelligence.
grammarly भी बेहतर है, बेहतर से बेहतरीन काम करता है, लेकिन grammarly के अंदर ये वाला शायद उसमें ये कॉन्सेप्ट नहीं है कि आप एक क्लिक पे तमाम एरर्स को रिमूव कर सकते हैं। लेकिन पर्सनली मैं अगर आपको कहूँ ना तो ये चीज़ जो है ना, ये मुझे इतनी अच्छी नहीं लगती कि हम एक ही क्लिक पे सारे प्रॉब्लम्स को रिमूव कर दें। बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं, बहुत सारे वर्ड्स ऐसे होते हैं जो कि हमें चेंज नहीं करने पड़ते, हमारी कैटेगरी के साथ वो मैच कर रहे होते हैं। जब हम यहाँ पे क्लिक करते हैं फिक्स ऑल एरर, तो वो तमाम मिस्टेक्स को, तमाम एरर्स को जो कि उसके लिहाज से एरर है, उनको चेंज कर देता है। तो हमारे कंटेंट में प्रॉब्लम्स आ सकती हैं, प्रॉब्लम्स फेस करना पड़ सकती हैं हमें। तो उनसे बचने का हल एक यही है कि आप इसको one by one, one by one, one he change करें। तो grammarly को और इसको मैं आपस में कंपेयर इस तरह से करता हूँ कि grammarly ज़रा महंगा है और ये ज़रा सस्ता है। अगर अच्छा ये सस्ता है, लेकिन ये सस्ता भी आपको परचेज़ करने के लिए अगर आप इसकी वेबसाइट पे जाते हैं ना, तो वहाँ पे अच्छी खासी आपकी अमाउंट जो है ना वो चार्ज कर लेते हैं। तो अगर आप एक बिल्कुल न्यू सेटअप पे हैं, आप बिल्कुल अभी चीज़ें सीख रहे हैं, लर्न कर रहे हैं, लर्निंग स्टेजेस पे हैं या बिल्कुल अपनी इनिशियल स्टेजेस पे हैं, Freelancing की जो आपकी अर्निंग है उसमें आप बिल्कुल स्टार्टिंग लेवल पे हैं, तो आप हमसे कांटेक्ट करके शेयरिंग में इससे ये परचेज़ कर सकते हैं। नीचे कॉन्टैक्ट नंबर आपको नज़र आ रहा होगा, वहाँ पे कांटेक्ट करें या आप डिस्क्रिप्शन में कांटेक्ट करके हमसे राब्ता करें, तो आपको लॉगिन दिया जाएगा। उस लॉगिन की मदद से आप इसका प्रीमियम वर्जन यूज़ कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ कि ये आपको समझ आ गया होगा कि कैसे हम इसको इस्तेमाल करते हैं। अब आपने सिंपल आपने इस पर क्लिक करना है और इसको आप उठा कर दोबारा अपने वर्ड में जाकर पेस्ट कर लें। ग्रामर तो आपने चेक कर लिया है, प्लेजरिज्म चेक कर लें और आप क्लाइंट को फॉरवर्ड कर सकते हैं, वेबसाइट पे पब्लिश कर सकते हैं। वेबसाइट कौन सी है, आपको मैं ऑलरेडी ये चीज़ें तमाम जो सिखा रहा हूँ ये मैं अपनी वेबसाइट के ऊपर इनको यूज़ कर रहा हूँ। आप गूगल पे जाके सर्च करेंगे ना ब्लॉगिंग डॉट यू के, तो आपके सामने ये ब्लॉग, ये ब्लॉगिंग की साइट नज़र आएगी जहाँ पे आपको बड़े ही लेटेस्ट ब्लॉग्स पढ़ने को मिल जाएंगे। जैसे रिसेंटली अभी ये दुबई की विजिटिंग प्लेसेस के बारे में हमने यहाँ पे एक ब्लॉग पब्लिश किया है, तो आप ये बड़े ही इंफॉर्मेटिव ब्लॉग्स यहाँ पे पढ़ सकते हैं। ये 25 प्लेसेस को यहाँ पे कवर अप किया गया है। देखें इतना बड़ा कंटेंट, इतना रिच कंटेंट यहाँ पे शेयर हुआ हुआ है कि ये सारा कंटेंट अगर एक बंदा लिखने बैठ जाएगा ना, उसके लिए बहुत सारी प्रॉब्लम्स उसको फेस करना पड़ेंगी, बहुत सारा टाइम उसका लग जाएगा। तो इस कंटेंट को लिखने का प्रोसीजर बड़ा ही सिंपल, बड़ा ही सादा, बड़ा ही आसान है। अगर आप इन आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को यूज़ करना प्रॉपर वे में सीख जाते हैं तो आपके लिए बड़ी हेल्पफुल होगा। इस चैनल के ऊपर आपको इस तरह की वीडियोस मिलेंगी जहां पर आप इजीली जाके सीख सकते हैं कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का इस्तेमाल कैसे होता है। तो ये ओवरऑल टॉपिक था आज का कि आप किस तरह से एक ग्रामेटिकल इश्यूज़ रिमूव कर सकते हैं just in a few clicks. उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। हमेशा की तरह वीडियो को लाइक कर दें, एक अच्छा सा कमेंट कर दें और जाते हुए अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन पे क्लिक करें ताकि आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे और सबसे पहले आप उसको देखने वाले बन जाएं। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। मिलते हैं इसी तरह की इंफॉर्मेटिव एक और वीडियो के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।